नमस्कार आजम जबलपुर के कच्छनार सिटी में आप पहुंचे हैं और यहां पर हम यह जानना चाहते हैं कि जबलपुर के युवा रोजगार के प्रतिक्या मन्सा रखते हैं तो आईए हम बात करते हैं जबलपुर के युवाओं से तर आपका नाम राजव यादव नाम तो बहुत अच्छा है यह आपका और आपको क्या लगता है कि जबलपुर में रोजगार की क्या सम्बावनाएं जबलपुर रोजगार सर रहते हैं तो आज कल कहना लोग अपलाइन कर रहे हैं लोग करना नहीं चाहां अब कुछ्छ लो और अभी आप क्या कर रहे हैं बस कुछ नहीं बस अपने रूम में रहते हैं फ्रेंड के साथ पढ़ाई लिखाई कुछ चल रही हमारी रेनिंग में है कॉले चल रहा है मेरा ठीक धन्यवाद करते तर है कि यह बताईए जबलपुर की रोजगार के बारे में आप क्या समझते हैं क्या संभावना है आप हमार तक कुछ नहीं इंगी अब अब इसे अगया नाम लिखते हैं फोले ढ़गू शैनल च्किंग गुजर और रोजगार की क्या संभावना कुछ बता सकते हैं दो हमारों हो एप डिया बताई कि इस तो अभी तुम्हें रीडिशन कर रहों तो रोजगार पर दियान नहीं दे रहा हूं बट रोजगार की बात की जाए तो कोपुलेशन के हिसाब से रोजगार बहुत कम है वैसे किस तरीके से रोजगार चाहते हैं वैसे गवर्मेंट की साइड से रोजगार ज्यादा बैटर रहता है यह दनने वाद तिंग अब यह अब यह अब यह जानकारी चाहते हैं क्या आपको लगता है क्या है रोजगार की कमी पूछ रहें क्या आप नहीं जबलपूर में रोजगार की क्या संभावना है आपको क्या लगता है कमी है कि जादा है नहीं जबलपूर में रोजगार ढूंडे तो रोजगार ही रोजगार है भाईया हर को अपने हिसाब से रोजगार कर सकता है अगर उसके अंदर थोड़ी से भी आत्म शक्ती हो यानि कुछ करने की तो अपने छोटा-मोटा व्योसाय करके और व्योसाय अपना करके रोजगार तो कर सकता है अग्यानाम लिखते है अप मैं विनीता चौधरी जयन धन्यवाद पापे दिया के बाद है कि एक मिनट दिया जबलपूर के रोजगार के बारे में आप कुछ क्याना जाए हम लोग क्या बोल सकते हैं रोजगार के लिए हमसे ने हम लोग सरकारी आदमी है हमारी मतल करो चलिए धन्यवाद कि झाल